अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? My name is Rayan Malik and I am here to teach you science class 8th। आज हम स्टडी करेंगे चैप्टर नंबर 10 का टॉपिक Moments in Balance. तो आइए चलते हैं बोर्ड की तरफ। Chapter number 10 Pressure and Moments, और इसका हम टॉपिक स्टडी करेंगे आज moment in balance. So first of all हम अपने लास्ट lecture को रिपीट करते हैं कि मोमेंट क्या होता है। तो लास्ट lecture में हमने ये स्टडी किया था कि moment is a turning effect of a force is called moment, कि जहां पर भी आप फोर्स अप्लाई करें और एक टर्निंग इफेक्ट प्रोड्यूस हो जाए उसे हम क्या कहते हैं? मोमेंट कहते हैं। Clear? So a turning effect of force is called moment, और इसका हमने एक और नाम भी दिया था, that is torque. And the thing कि जहां पर वो टर्निंग इफेक्ट प्रोड्यूस होता है, जहां से वो चीज टर्न कर रही होती है, उस पॉइंट को हम क्या कहते हैं? That point is called pivot. Clear? तो ये था हमारा लास्ट lecture. अब इस lecture में हमने ये डिस्कस करना है कि मोमेंट आपका Balance किस तरह से होता है। एंड एज we studied कि मोमेंट क्या है, टर्निंग इफेक्ट है। अब एक ऑब्जेक्ट जो है वो दो तरफ टर्न कर सकता है, या तो वो क्लॉकवाइज टर्न करेगा या वो एंटी क्लॉकवाइज टर्न करेगा। तो क्लॉकवाइज टर्न को हम क्या कहेंगे? क्लॉकवाइज मूवमेंट कहेंगे। और सिमिलरली एंटी क्लॉकवाइज टर्न को आप क्या कहेंगे? एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट कहेंगे। सो, हमारा मूवमेंट Balance कब होगा? जब क्लॉकवाइज मूवमेंट इक्वल हो जाएगा एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट के। Okay, so clockwise movement is equal to anti clockwise movement. Okay, so जब ये कंडीशन ट्रू हो जाएगी, दैट्स मीन कि आपका मूवमेंट अब क्या है? Balance फॉर्म में है। Okay, now the thing is कि हम मूवमेंट किस तरह से फाइंड आउट करते हैं, हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा मूवमेंट Balance हो गया है कि नहीं। सो, इसका भी हमने एक फॉर्मूला डिस्कस किया था लास्ट lecture में कि moment is equals to moment is equals to force multiply by distance of force from pivot. Okay, तो वो जो पिवट से डिस्टेंस है फोर्स का, उसको हम मल्टीप्लाई करवाते हैं फोर्स के साथ, तो हम मोमेंट फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ये है इसका फॉर्मूला। अब हम कुछ एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं जिससे आपको ये क्लियर हो जाएगा कि मोमेंट किस तरह से Balance हो जाता है। सो एग्जाम्पल सी सॉ वन आपको यहाँ पर नजर आ रहा है और जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस सी सॉ पे दो ऑब्जेक्ट रखे हैं। एक ऑब्जेक्ट का वेट है 600 न्यूटन और एक ऑब्जेक्ट का वेट है 400 न्यूटन। सी सॉ ये जो झूला है ये आपने देखा भी होगा बचपन में। इनफैक्ट आप ये नोट कर सकते हैं कि सी सॉ में क्या होता है कि एक बच्चा जो है वो एक साइड पर बैठता है और एक बच्चा दूसरी साइड पर बैठता है, और जब वो इक्वल हो जाता है तो आपका जो सी सॉ है वो Balance फॉर्म में आ जाता है। ओके, सो अब एक ऑब्जेक्ट का वेट है 600 न्यूटन और एक ऑब्जेक्ट का वेट है 400 न्यूटन, जो कि डिफरेंट प्लेस्ड हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये हमारा बेसिकली पिवट पॉइंट है, टर्निंग पॉइंट है, ठीक है। अब ये जो ऑब्जेक्ट है ये इस टर्निंग पॉइंट से 2 मीटर के डिस्टेंस पर है और सिमिलरली जो ये ऑब्जेक्ट है ये इस पिवट पॉइंट से 3 मीटर के डिस्टेंस पर है। एंड सिमिलरली जब हम बात करेंगे कि आपका ऑब्जेक्ट अगर इस तरफ को मूव करता है that is clockwise movement, और सिमिलरली जब आपका ये वाला ऑब्जेक्ट इस तरफ को मूव करेगा so that is the anti clockwise movement. मैं यहाँ पे एरो ड्रॉ कर देता हूं जिससे आपको डायरेक्शन जो है वो क्लियर हो जाएगी। Okay, this is the clockwise movement and this is anti clockwise movement. तो इस केस में बेसिकली हमने ये दो मोमेंट फाइंड करने हैं। अगर तो ये दो मोमेंट इक्वल हो जाते हैं that's mean कि आपका मोमेंट इक्वल है, मोमेंट आपका Balance फॉर्म में है। सो, हम पहले क्लॉकवाइज मोमेंट कैलकुलेट कर लेते हैं। Clockwise moment is equals to force multiply by distance of force from pivot. So अब यहां पर हम फोर्स क्या लेंगे, वो फोर्स बेसिकली यहां पर वो वेट है। तो हम इस जगह पे फोर्स की जगह हम लिख सकते हैं कि यहां हमारा फोर्स क्या है, बेसिकली वेट है जो डाउनवर्ड फोर्स अप्लाई कर रहा है, डाउनवर्ड एक्ट कर रहा है, और वो वेट कितना है आपका, that is 600 newton multiply by distance कितना है उसका, that is 2। उसको मल्टीप्लाई करवाएं तो हमारा आंसर आ जाएगा 1200 न्यूटन मीटर। क्लियर? तो ये था क्लॉकवाइज मूवमेंट। सिमिलरली हम एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट फाइंड करते हैं।
and again weight multiply by distance, और इस केस में आपका जो वेट है that is 400 multiply by distance जो है that is 3। सो इसको मल्टीप्लाई करें तो अगेन आंसर आ जाएगा 1200 न्यूटन मीटर। तो आप देख सकते हैं कि दोनों आंसर जो है वो सेम हो गए हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि हमारा मोमेंट जो है वो इक्वल हो गया है, वो Balance हो गया है, because clockwise moment is equal to the anti clockwise moment. Clear? अब एक और एग्जांपल डिस्कस करते हैं जिसमें अगेन आप देख सकते हैं कि दो ऑब्जेक्ट जो हैं वो प्रेजेंट हैं यहाँ पे। एक ऑब्जेक्ट का वेट है 400 न्यूटन और एक ऑब्जेक्ट का वेट है 200 न्यूटन। तो फर्स्ट ऑब्जेक्ट जो है वो पिवट पॉइंट से 1 मीटर के डिस्टेंस पर है और सेकंड ऑब्जेक्ट जो है वो पिवट पॉइंट से 3 मीटर के डिस्टेंस पर है। अगेन इस केस में भी ये वाला ऑब्जेक्ट डाउनवर्ड फोर्स एक्ट कर रहा है, means clockwise movement, and similarly ये ऑब्जेक्ट भी डाउनवर्ड एक्ट कर रहा है, means anti clockwise movement. So अब अगर हम ये दो मोमेंट सेपरेट सेपरेट फाइंड कर लें, so the clockwise moment is equal to weight multiply by distance, और आपका वेट क्या है, that is 400 multiply by distance है 1, so the answer is 400 newton metre. And similarly anti clockwise moment और ये इक्वल हो जाएगा वेट मल्टीप्लाई बाय डिस्टेंस के। तो वैल्यूज पुट करें, इसका वेट है 200 मल्टीप्लाई बाय इसका डिस्टेंस है 3, सो मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आ जाएगा 600 newton metre. And as you see कि यहाँ पर मोमेंट जो है वो इक्वल नहीं हो रहा, क्लॉकवाइज मोमेंट जो है that is 400 newton metre and anti clockwise moment that is equal to 600 newton metre. तो दिस शोज कि आपका मोमेंट जो है वो Balance फॉर्म में नहीं है, और आप देख सकते हैं कि आपका जो सी सॉ है वो भी एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट की तरफ डाउनवर्ड एक्ट कर रहा है और सिमिलरली वो यहाँ से अप हो गया है। सो दिस शोज कि आपका मूवमेंट जो है वो Balance नहीं है और आपका सी सॉ भी Balance नहीं है। क्लियर? I hope इन एग्जाम्पल से आपको Moments in Balance का कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। अब हम एक छोटा सा डू यू नो एक बॉक्स आपके इसी पेज पर गिवन है, हम वो डिस्कस करते हैं।
Did you know people have used levers for thousands of years? About 50,000 years ago, the Egyptians used levers and other simple machines to move heavy blocks of stone to build the pyramids. तो पीपल जो हैं वो थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स से लीवर को यूज कर रहे हैं बिकॉज लीवर जो है वो आपके काम को आसान बना देता है। सिमिलरली उसने लिखा है कि 50 साल कबल जो इजिप्शियंस हैं वो लीवर्स को इस्तेमाल करके और बहुत से सिंपल मशीन्स को इस्तेमाल करके हैवी जो ब्लॉक्स हैं स्टोन्स के उनको वो लिफ्ट करते हैं और उनसे उन्होंने पायरामिड जो है वो बिल्ड करते हैं। क्लियर? आई होप ये आपको बॉक्स समझ आ गया होगा। अब नेक्स्ट पेज पर आपके कुछ क्वेश्चंस गिवन हैं टेस्ट योरसेल्फ के, तो इन क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं one by one. Question number 1, what is a lever? A lever is a simple machine that makes the work easier. Clear? Lever जो है वो सिंपल मशीन है जो हमारे काम को आसान बना देती है। Question number 2, explain the meaning of these words effort, load and pivot. So effort क्या है? एफर्ट वो फोर्स होती है जो आप उस लीवर के लॉन्गर साइड पे जो एंड होता है उस साइड पे जब आप फोर्स अप्लाई करते हैं, that is called effort. Okay, so effort is a force that is applied on the other end of the lever and it multiply your force. Okay, clear? तो हम लीवर के जो दूसरे एंड पर फोर्स अप्लाई कर रहे होते हैं, that force is basically is called effort. Okay, and what is load? Load क्या है? लोड जो है वो बेसिकली उस मशीन के ऊपर जो फोर्स को ओवरकम करने के लिए जो फोर्स वेट एक्ट कर रहा होता है, that is called load. And what is pivot? Pivot is the turning point जहां से आपका लीवर जो है वो टर्न कर रहा होता है, that point is called pivot. Question number 3, what is a moment? Moment क्या है? And as we studied, a turning effect of force is called moment. Force का जो टर्निंग इफेक्ट होता है उसे हम कहते हैं moment. Question number 4, explain the difference between a clockwise and an anti-clockwise movement. तो क्लॉकवाइज मूवमेंट क्या होता है? जिसमें आपका ऑब्जेक्ट है वो क्लॉकवाइज रोटेट कर रहा होता है, तो हम कहेंगे वहां पे क्लॉकवाइज मूवमेंट होगा। सिमिलरली जो एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट है उसमें जो भी ऑब्जेक्ट है वो एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कर रहा होता है, तो हम कहेंगे कि वो एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट है। Question number 5, look at the seesaw pictures. Fred takes John's place on seesaw 1. He weighs 300 Newton. Where should he sit to balance the seesaw? So आपकी बुक में एक पिक्चर ड्रॉ है जिसमें आप देख सकते हैं कि जहां पर जॉन्स प्लेस है उसकी जगह अब ले ली है किसने? फ्रेड ने। और फ्रेड का जो वेट है वो है 300 न्यूटन। ओके, So where should he sit to balance the seesaw? So जो फ्रेड है उसको 4 मीटर अवे बैठना पड़ेगा from the pivot point. So अगर वो वहां पर प्लेस होगा तभी आपका मोमेंट जो है वो Balance होगा। सो ये क्वेश्चन आपने सॉल्व करना है। आप इसको किस तरह से सॉल्व करेंगे? आपके पास जो नेक्स्ट साइड पर जो मोमेंट है वो आपको इजीली पता है कि उस साइड पर मोमेंट आपका कितना आ रहा है, that is 1200 newton metre. So हमें फ्रेड का वेट पता है, that is 300 Newton. अब हम इस 300 को हमने कितने डिस्टेंस पर प्लेस करना है कि हमारा मोमेंट का जो आंसर है वो आ जाए 1200 न्यूटन मीटर। ओके, तो हम 4 मीटर अवे इसको प्लेस कर देंगे from the pivot point. So आपका जो मोमेंट आएगा that is 1200 newton metre. So इस केस में आपका जो मोमेंट है वो Balance हो जाएगा। B, Jack moves backward 0.5 metre on seesaw, what effect does this have on the seesaw? So Jack जो है वो 0.5 मीटर बैकवर्ड मूव करता है ऑन the seesaw, तो इस इफेक्ट से क्या होगा? जब वो 1.5 मीटर मूव करेगा बैक साइड पे, जैसे कि आप देख सकते हैं पहले वो जस्ट 1 मीटर अवे था फ्रॉम the pivot point, अब ये 1.5 मीटर अवे हो जाएगा क्योंकि उसने कहा कि 0.5 मीटर मजीद बैकवर्ड मूव करेगा, तो टोटल डिस्टेंस कितना हो जाएगा 1.5 मीटर। सो आपने करना ये है कि आप इस 400 को मल्टीप्लाई करेंगे 1.5 से, तो आपका आंसर आ जाएगा 600 न्यूटन मीटर। और क्योंकि दूसरी साइड पे जो मोमेंट है that is also 600 newton metre, so that mean कि आपका जो सी सॉ है वो Balance हो जाएगा। Okay, question number 6, if you had a plank of wood about 4 meter long and a bag of cement weighting weight 250 newton, how could you measure the weight of one of your friend? So आपके पास एक प्लैंक है 4 मीटर लॉन्ग और आपके पास एक सीमेंट बैग है जिसका वेट 250 न्यूटन है और आपने अपने एक फ्रेंड का वेट मेजर करना है, तो आप किस तरह से मेजर कर सकते हैं? एज we know कि जब हम मूवमेंट को Balance करते हैं that mean कि आपका वहां पे क्लॉकवाइज मूवमेंट इक्वल होता है एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट के। तो इस केस में आपने करना ये है कि आपके वो जो 4 मीटर लॉन्ग आपके पास एक प्लैंक है, वुडन प्लैंक है, उस, उसको आपने एक वेज के ऊपर प्लेस करना है और आपने उसके एक एंड के ऊपर इस सीमेंट बैग को हैंग कर देना है जिसका वेट है 250 न्यूटन। ओके, सो हम जब इसको 250 न्यूटन पर हम हैंग करेंगे और हमने वो डिस्टेंस मेजर कर लेना है उस पिवट पॉइंट से इस बैग तक का। ओके, तो यहां तक आपके पास एक डिस्टेंस आ जाएगा।
अब अगर हम फॉर्मूले से डिस्कस करें, सो लेट्स सपोज कि ये आपके पास वो वेट है उस बैग का, सीमेंट बैग का, दैट इज 250 न्यूटन, और हमने डिस्टेंस मेजर कर लिया from the pivot point to the bag, okay, तो ये डिस्टेंस आ गया। इस तरह से आपके पास एक क्लॉकवाइज मूवमेंट आ जाएगा। अब क्योंकि हमने उसको बैलेंस करना है, दैट मीन क्लॉकवाइज मूवमेंट जो है वो इक्वल होगा एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट के, तो जो मूवमेंट हम यहाँ फाइंड करेंगे वही मूवमेंट आपका सेम हो जाएगा एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट का। हमारे पास इसकी वैल्यू भी आ गई anti clockwise movement. Let's suppose हम एग्जांपल लेते हैं कि वो है 1200 न्यूटन मीटर, ओके। अब आपने बेसिकली इसमें करना ये है कि आपने उस फ्रंट का वेट फाइंड करना है जो कि हम यहां से ये वाली वैल्यू से हम फाइंड कर सकते हैं। और अब फ्रंट जहां पर भी प्लेस होगा दैट मीन उसका एक डिस्टेंस होगा पिवट पॉइंट से, वो डिस्टेंस आप मेजर कर रहे हैं, उसकी वैल्यू यहां पुट करें, इसकी वैल्यू हमें पता है, ओके। तो इस तरह से हम इस वेट की वैल्यू हम फाइंड आउट कर सकते हैं। सो आई होप ये क्वेश्चंस आपको क्लियर हो गए होंगे और इस क्वेश्चन को आपने सॉल्व करना है खुद से। आई होप कि टॉपिक भी आपको समझ आ गया होगा। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज।